दो शब्द है एक इन शब्दों को सीखने की कोशिश करें साथ बहुत समस्य हाल हो सकती अध्यात्म में जो हम पक्षिपात का आरोप लगाते हैं यह हट सकता है एक शब्द है समदर्शन और एक शब्द है समवर्तन ध्यान से समझना एक शब्द है समदर्शन और एक शब्द है समवर्तन भागवान ने कहीं नहीं लिखाए कि मैं समवर्तन करूंगा गाधान बोलते हैं सम वर्तिनार सुनि चैिवा शुपाकेय यह पंडिताः सम दर्षिनह आ हैın मतलब एक जैसे द्रृश्टी हुए भगवान नहीं नहीं कहा कि मैं सबसे एक जैसा वेवहार करूंगा- लेकिन सभी के प्रति मेरी दृष्टी एक होगी कोई बहुत पूछ सकता है महाराजी कैसे समझों समधर्शन और समवर्तन में आपको एक दृष्टा आंते दूँ आप एक डॉक्टर के पास गए अब जब डॉक्टर बैठा है तो उसके केबिन के आगे ना पांच मरीज बैठे हैं तो एक का सिर दुख रहा है एक का पेट दुख रहा है एक का कान दुख रहा है एक नाग दुख रही है सब का कुछ कुछ दुखी रहा है और सब बैठे पड़े हैं दुखी आत्मा जितने अब डॉक्टर जब बुलाता है तो जिसका पेट दर्द हो रहा था तो किसका इलाज करता है वो हाथ कहां लगाता है पेट पर जो mentally disturbed है उससे बड़े प्यार से बात करता है उसको बहलाता है फुसलाता है जिसके कान में दर्द हो रहा है उसके कान के अंदर कुछ मशीन डालता है जिसके पैर में दर्द हो रहा है वो पैर को छूता है तो आप बताओ डॉक्टर की नजर में सभी क्या है रोगी चिकित्सक की नजर में सभी रोगी है चाहे वो हात दर्द करे चाहे पैर दर्द करे चाहे सिर दर्द करे कुछ भी दर्द करे कुछ भी रोगी है लेकिन समदर्शन तो यह हो गया कि रोगी है लेकिन समवर्तन क्या हुआ सबसे अगलग है नहीं अब वो तो नहीं कहेगा कि मैंने पहला वाले के कान में मशीन डाली तो मैं दूसरे वाले के में भी डाल दूंगा तो आप बोलो कि यह कैसे कर रहा है कि तरह देखना समदर्शन मतलब एक दृष्टी है कि सबके सब मरीज हैं लेकिन समवर्तन यह हुआ कि सबका इलाज अलग-अलग करना है मैं एक ब्यवहार इक दृष्टान तो आप मेरे कहले भागवद्व ही सुनने आ रहे हैं जिनके पुत्र पुत्री ठोड़ा परेशान क करते होंगे यह दुखी होंगे दुखी आत्मा जो असली वाले वो तो मस्त गोम रहे होंगे टीवी देख रहे होंगे आप देखना चारा सॉरी